Hello friends, कल हमने कैपेसिटर कैपेसिटर्स के बारे में देखा था, तो आज हम देखेंगे inductance. तो ये inductance क्या है? कोई भी फेरस मटेरियल जो है, मतलब जो मैग्नेटिक मटेरियल जैसे लोहा हो गया, ये एक ferrite core आप देख रहे हैं, तो ये ferrite core के में हम कुछ टर्न्स वायर्स का लपेट देते हैं तो ये एक inductance बन जाता है। अभी हम इसको मेजर करके देखते हैं कि इसका inductance कितना है, और उससे पहले इसमें एक काउंट कर लेते हैं। देखिए कितना वो टर्न हमने दिया है, one two three four five six, ठीक है। तो यहाँ पे ये मीटर में मैंने यहाँ पे सेट कर दिया, देखिए टू मिली हेनरी पे सेट कर दिया। हेनरी होता है हमारा inductance का यूनिट। तो ये बहुत छोटा सा inductance मैं आपको दिखा रहा हूँ, इसलिए मैंने मिनिमम में सेट कर दिया है, ठीक है। अभी मैं इसको मेजर करूंगा ये वायर में कितना आ रहा है। तो ये देखिए इधर ये जो दो टर्मिनल है हमने प्लस एंड माइनस में लगा रखा है, ठीक है। अभी एक टर्मिनल मैंने इधर लगाया ब्लू का और दूसरा इसमें लगाया। तो अभी देखिए मेरे को आ रहा है zero point three eight, three seven three eight ऐसे आ रहा है, मतलब zero point three eight milli henry है। अभी रेड वाले को चेक करते हैं, रेड वाला है, रेड का दोनों वायर में लगाते हैं तो रेड का भी देखिए zero point zero point zero three eight milli henry है, तो दोनों का सेम है। तो हम इसका, हमने ब्लू का देखा था सिक्स टर्न है, तो इसके भी देख लेते हैं कितना टर्न है, one two three four five six, तो दोनों का टर्न सेम है, one two three four five six, six turn के बाद ये बाहर आ गया, तो सेम है इसका। अभी अगर ये दोनों का निकलते हैं, ये दोनों का देखते हैं कितना inductance है, एटी, ठीक है, ठीक है। अभी देखिए इसमें, तो इसमें देखिए अभी टर्न बढ़ गया है, अभी ये टर्न भी पूरा हो गया है। अब ये दोनों में अभी, अभी हम देख रहे हैं, ये दोनों, ये दोनों वायर, ये दोनों वायर में देख रहे हैं, तो हमारा ज्यादा inductance आ रहा है। क्यों? अभी देखिए टर्न बढ़ गया, one two three four five six seven eight nine, ठीक है। तो इतना टर्न बढ़ गया तो हमारा inductance बढ़ गया। इसका मतलब आप जितना टर्न बढ़ाएंगे, हम अभी और एक एक्सपेरिमेंट करते हैं। ये दोनों को अभी मैं रैप कर देता हूँ, तो ये बहुत सारा टर्न हो गया। अभी इसको देखते हैं कितना टर्न हो रहा है। अभी देखिए ये रैप कर दिया हूँ, तो मतलब टोटल टर्न अभी हो गया यहाँ। अभी यहाँ से मेजर करते हैं पूरा, यहाँ से यहाँ तक, देखिए पॉइंट टू फोर टू हो गया। मतलब जितना इससे मतलब क्या है कि अभी हम एक एंड से लेके पूरा एंड तक हो गया। सारे टर्न इसका सिक्स टर्न था, ये सेवन, ये इसका नाइन टर्न था, तो टोटल मिल गया। तो जितना टर्न बढ़ गया तो हमारा inductance उतना बढ़ जाता है, और जितना कम टर्न होगा उसका inductance उतना कम रहेगा। Inductance is a simple coil, उसमें कुछ नहीं है, कोई फेरस मटेरियल ferrite हो गया, कोई मैग्नेटिक कोर हो गया, उसके ऊपर हमने रैप कर दिया वायर्स को, तो inductance हमारा बन गया। और ये सब का यूटिलिटी के बारे में हम अगले वीडियो में देखेंगे देखेंगे। आज के लिए ये वीडियो में बस इतना ही। Thank you for watching. अगर आपको ये अच्छा लगा तो please subscribe, like and share. Thank you.